Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि हम Dream11 में Captain Vice Captain को कैसे सेलेक्ट करें, how to select captain and vice captain in Dream11। ये जो टॉपिक है ये मेरे पास पिछले काफ़ी टाइम से लोगों ने वीडियोस पर कमेंट किया है और मैसेज करके मेरे से रिक्वेस्ट करी है कि हमें बताओ। अब कई बार कमेंट आते थे और कई बार मैसेज आते थे कि कैसे बनानी है। अब आप ये चीज़ें मैसेज के थ्रू या कम रिप्लाई करके आप किसी को नहीं बता सकते, क्योंकि ये कि थोड़ा प्रोसेस लंबा है, मतलब एकदम से इतना सारा आप किसी को टाइप नहीं कर सकते। सो मैंने फाइनली डिसाइड किया कि ये मैं टॉपिक जो है ये कवर करूँगा, ताकि जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाए, क्योंकि बहुत सारे जो लोग हैं वो बहुत सारी गलतियाँ करते हैं और आपको वो कैसे अवॉइड करनी है कि ताकि आप बेस्ट से बेस्ट जो है ग्रैंड लीग में और साथ ही साथ आप स्मॉल लीग में सेलेक्ट कर पाएँ। क्योंकि आजकल का जो गेम है, मतलब Dream11 में, क्योंकि अब इतने सारे यूट्यूबर्स आ गए हैं और इतने सारे ऐप्स हैं, वेबसाइट्स हैं जहाँ से आपको डेटा मिल जाता है, सो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ईजी हो गई हैं लोगों को एनालाइज करने में। सो उसकी वजह से कंपटीशन काफ़ी बढ़ चुका है और हर कोई, अब क्या होता है ना, इंडिया में इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है और ये सच बात है कि हर कोई, अब देखो, हर कोई चाहता है कि अमीर बन जाए, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा लें और शॉर्टकट ढूंढते हैं। और Dream11 जो है ये आपको सबको शॉर्टकट नज़र आता है। लोगों को मज़े के साथ साथ एक ही होता है कि हम जल्दी से जल्दी अमीर बन जाएं, लेकिन उसके लिए कोई मेहनत नहीं करना चाहता है। आप बहुत सारे लोग हैं वो रिलाई करते हैं कि बस कॉपी पेस्ट हम कर लें, कोई हमें दे दे बस, मतलब हमें कुछ ना करना पड़े, कोई हमें बस टीम दे दे, ग्रैंड लीग जिता दो हमें और बस बात खत्म हो गई। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता भाई। अगर कोई एक चैनल है, सपोज करो मैं ही हूं, मैं आपको एक टीम दे रहा हूं, सपोज करो वो ग्रैंड लीग विन भी कर गई, लेकिन अगर मेरे सपोज करो दस हज़ार सब्सक्राइबर हैं तो वो दस के दस हज़ार ने अगर सबने टीम लगाई तो रैंक क्लैश हो जाएगी। और ऐसा नहीं होता कि कोई भी चैनल जो है वो आपको टीम दे दे और वही टीम ग्रैंड लीग विन कर जाए, ऐसा नहीं होता। आपको कॉन्टिन्यूस एफर्ट्स करने पड़ते हैं। सो आपको ये काम खुद सीखना होगा। अब वो सीखोगे कैसे वो मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं एक तरीके से आपका टीचर हुआ, मैं आपको सिखा सकता हूँ, लेकिन एग्जाम जो है वो आपको ही देना होगा। सो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आप क्या-क्या मिस्टेक्स करते हैं, आपने किस किस चीज़ पे ध्यान देना है, आपने स्मॉल लीग में कैसे आ, आपने Captain Vice Captain सेलेक्ट करने हैं और साथ ही साथ आपने ग्रैंड लीग में आपने कैसे captain and vice captain select करने हैं। पूरी वीडियो देखिएगा क्योंकि आज सीपीएल का फाइनल भी है, मैं उस सीपीएल के फाइनल की वीडियो भी बनाने वाला हूं जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा और उसमें यह भी बताऊंगा कि आज आप मेगा ग्रैंड लीग कैसे विन कर सकते हैं। सो सब्सक्राइब बटन पर दबा दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। और सब्सक्राइब कर लो ताकि हमें सपोर्ट करो और हम आपको सपोर्ट करें। सो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये हमारा Fantasy Fortune हमारा telegram channel है, आप यहां पर जुड़ जाइए, आपको बहुत फायदा होने वाला है। आपने करना क्या है, Fantasy Fortune सर्च करें और हमारे साथ जुड़ जाइए। हमारे एक हज़ार सब्सक्राइबर अभी हैं। और साथ ही साथ आप क्या कर सकते हैं कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगा और कमेंट में भी पिन कर दूँगा। ये मैंने ग्रैंड लीग विन करी थी लास्ट मंथ, सो ये टी टेन मैच में हमने विन करी थी। अब मैं आपको ये मैं क्यों दिखा रहा हूँ, ताकि आपको लगे कि कोई आपको राइट बंदा बता रहा है। मतलब कि ऐसा होता है ना, कुछ लोग जो हैं जैसे यूट्यूब पे आपको बहुत सारी वीडियोस ऐसी मिल जाएंगी, मैं फैंटेसी से हट के एग्जांपल दे देता हूँ ताकि आप एक समझ पाएँ कि कुछ वीडियोस होती हैं मिलियन व्यूज़ कैसे पाएँ एक घंटे में, और उस बंदे के जो व्यूज़ होते हैं वो पाँच होते हैं। सो, मैं ये बताना चाहता हूँ, इसके थ्रू मैंने अपना जो आपको दिखाया है कि मैं भाई खुद ग्रैंड लीग विन कर चुका हूँ काफ़ी बार। मैं तभी आपको बता रहा हूँ, मैं उनमें से नहीं हूँ कि खुद ग्रैंड लीग विन नहीं करे और आपको बता रहे हैं कि भाई ऐसे ग्रैंड लीग विन कैसे करते हैं, और वो खुद अपनी ग्रैंड लीग कभी विन नहीं करें। सो चलिए अब देखो, मैंने परसों भी, परसों क्या कल, मतलब हाँ परसों, गायाना वर्सेस सेंट लूसिया का जो सीपीएल सेमीफाइनल था, मेरी रैंक वन आई है, मैंने पचास हज़ार इसमें भी विन किया, चौंतीस हज़ार लोगों में फर्स्ट रैंक आई थी मेरी टीम। ये मैंने ग्रैंड लीग की मेरी टीम थी, इसमें मार्क दयाल और Roston Chase captain vice captain. और देख लीजिए मैंने पहले ही प्रिडिक्ट करा था कि कैसे हमने टीम बनानी है, और देखो इधर से सारे बैट्समैन थे और इधर से सारे bowlers and captain and vice captain. So ये मेरी ग्रैंड लीग विनिंग टीम थी और मैं चौदह पॉइंट से विन कर रहा हूँ। मतलब कि अगर इससे बड़ी भी कोई ग्रैंड लीग होती वो भी आराम से विन कर जाते। चौदह पॉइंट्स बहुत होते हैं। आपने देखा है स्मॉल लीग में आजकल दो से चार पॉइंट का फर्क रहता है लोगों में। हमारी मेरी तो ग्रैंड लीग में ही मैं चौदह पॉइंट से विन कर रहा हूँ। सो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखो आप क्या क्या गलती कर रहे हो। सबसे बड़ी गलती जो आप करते हो यार, आप ना आप अपनी टीम जो है वो दूसरों के भरोसे बना रहे हो। वो कैसे आप सिलेक्शन रेट को देखकर टीम बनाते हो। आप अगर कोई प्लेयर है जिसका सिलेक्शन लोगों ने चालीस परसेंट कैप्टन किया है और वो आप उसे ही कैप्टन बनाते हो, उसे ही आप वाइस कैप्टन बनाते हो, आपको ये लगता है कि यार दूसरा वाइस कैप्टन बना रहा है तो हम भी इसको बनाएंगे, बट ये सबसे बड़ी गलती है। अब हो सकता है कि सपोज करो इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच था लास्ट, पिछले दो मैच से केदार जाधव ने 80-80 रन बनाए हैं और आज लोगों ने 50% लोगों ने उसी को कैप्टन बना दिया क्योंकि विराट कोहली और धवन जो है या रोहित शर्मा वो फेल हो रहे हैं। लेकिन केदार जाधव जो है हर मैच में इतने रन नहीं बना सकता क्योंकि उसको चांस ही बहुत कम मिलेगा, क्योंकि वो मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है। और अगर हम टेक्निक वाइज भी बात करें तो रोहित शर्मा और विराट कोहली ज़्यादा बड़े प्लेयर हैं केदार जाधव से, लेकिन लोगों का सिलेक्शन रेट इतना ज़्यादा है कैप्टन वाइस कैप्टन का, तो आप भी उन्हीं को ही बनाते हैं। सो वो बहुत गलत है, ये करना छोड़ दो। आपने अपनी टीम बनानी है, आपने ये Dream11 को स्किल का गेम माना गया, सो आपने अपनी स्किल यूज करनी है, ये नहीं कि सामने वाला क्या करेगा। आपने अपना जवाब देना, ये नहीं कि सामने वाले ने क्या लिखा है, हो सकता है उसका जवाब गलत हो। सो आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखो। अब आप दूसरी गलती क्या करते हो, अगर आप जैसे ग्रैंड लीग में आप मल्टीपल टीम्स लगा रहे हो, सो आप क्या करते हो कि आप इतने जैसे 22 प्लेयर में से हर टीम में आपने रोहित को भी कैप्टन बना दिया, आपने धवन को भी बना दिया, आपने विराट को तो बनाओगे ही बनाओगे, साथ में हार्दिक पांड्या भी ले लिया, हो सकता है धोनी भी चल जाए, ये भी ले लेते हैं, बुमराह तो चलेगा ही, ये भी बना देते हैं, दूसरी टीम ऑस्ट्रेलिया है तो भाई फिंच वार्नर स्मिथ को तो लेना ही पड़ेगा, हम आज स्टार्क को भी ले लेते हैं। सो आप दस टीम में पंद्रह बीस तो आप कैप्टन बना देते हो। उससे क्या होता है, मतलब उससे आपकी ना क्या होता है, आपका माइंडसेट पता चलता है कि आप कॉन्फिडेंट ही नहीं है, आपको पता है आप हारने वाले हो, आप बस टीम बना रहे हो, मतलब कि ये भी हो सकता है क्या पता ये चल जाए इसको बना दो, ऐसे नहीं होता। आपको कॉन्फिडेंस रखना पड़ेगा अपने आप के ऊपर, आपको कॉन्फिडेंट होकर टीम बनाओ। आप अपने एक दो प्लेयर सेलेक्ट करो, आप वो कैसे सेलेक्ट करोगे वो मैं आपको बताऊंगा, आप उन्हीं पर बेट करो। ऐसा नहीं होता कि आप पंद्रह प्लेयर आपने सेलेक्ट कर लिए, भाई अगर उनमें से एक चल भी गया तो आपका अलग टीम कॉम्बिनेशन होना चाहिए ना भाई। अगर सपोज करो आपने, जैसे आज सीपीएल का फाइनल है, उसमें आपने बीस लाख बीस लाख मेंबर वाली ग्रैंड लीग विन करनी है। अब आपने एक टीम में बना दिया सुनील नारायण को कैप्टन, और सुनील नारायण चल भी गया, ठीक है, बाकी टीम में आपके कोई था, किसी में पोलार्ड था, किसी में फवाद था, किसी में कोई और बैट्समैन था, किसी में सैमी था, किसी में कोई था। सो आपने टीम बना दी। अब आपकी एक टीम में, मतलब दस में से एक टीम ऐसी है जिसका कैप्टन टॉप चल गया, सपोज करो वो सुनील नारायण था। अब नारायण का captain selection rate already captain में तैंतीस परसेंट है, मतलब छः लाख लोगों ने तो कैप्टन उसको बनाया हुआ ही है। सो अब उसमें क्या हुआ कि आपने सिर्फ दस में से पहले ही आपकी एक टीम चली और वो भी ऐसा कैप्टन चल गया जिसे छः लाख लोगों ने बनाया हुआ है, तो भाई आप कैसे जीतोगे? ऐसे नहीं होगा। आपको अपने एक या दो प्लेयर, अगर आप दस टीम भी लगाते हो, आप पांच टीम छः टीम लगाते हो, भाई एक प्लेयर अपना सेलेक्ट करो, वरना एक नहीं करना तो दो करो, मैक्सिमम तीन करो और उन्हीं पर खेलो। और वो आपने कैसे करना है मैं बताता हूँ। देखो क्या करना होगा आपको ना, इंफॉर्मेशन गैदर करनी होगी, आपको मेहनत करनी होगी। कुछ भी चीज़ आज के टाइम पे बिना मेहनत के नहीं मिलती है। अगर आप, अगर दो लोग हैं, अगर आप हैं मैं हूँ, सो अगर आप और मैं खेल रहे हैं तो भाई मैं भी मेहनत करके आऊँगा, मेरे भी पैसे लगे हों और आपके भी। आप अपनी मेहनत करोगे, मैं अपनी मेहनत करूँगा, जिसने ज़्यादा मेहनत करी और जिसका थोड़ा लक साथ दे गया वो विन कर जाएगा। लक के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है, लेकिन आप स्किल को मतलब नज़रअंदाज नहीं कर सकते हो, इस बात का आप हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि लक एक दो मैच में काम आ जाता है, लेकिन लॉन्ग रन में जो है आपकी स्किल ही काम आने वाली है। हो सकता है देखो पैच हर किसी का अच्छा बुरा फेज जो है वो हर किसी का आता है, लेकिन जो अच्छा है वो अच्छा ही रहता है। अगर कोहली पांच मैच में नहीं चला तो कोहली कोहली है, वो आगे रन जरूर बनाएगा। सो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी होगी, उसके लिए आपको मेहनत करनी होगी। और वो मेहनत आपने कैसे करनी है, पहले तो ये जो कॉपी पेस्ट का जो ट्रेंड है ना भाई, इसको आप छोड़ दो। मतलब ठीक है, कभी आप देखो कि आप, मेरे पास इतने कमेंट्स आते हैं भाई इस मैच की टीम दोगे, अब यार ठीक है मैं दूंगा नहीं दूंगा एक अलग बात है, लेकिन आप एक बात बताओ, उस प्लेयर उस मैच की क्या आपको इन्फॉर्मेशन है?
कुछ कितने टी टेन मैच, कितने डोमेस्टिक टी ट्वेंटी मैच ऐसे हैं जिसमें लोगों को पता ही नहीं है। मतलब कहते हैं कि भाई हमें इन्फॉर्मेशन नहीं, आप टीम दे दो। भाई आप मतलब अंधा पैसा लगा रहे हो किसी पे, आप इन्फॉर्मेशन तो गैदर करो। मैं पता नहीं कैसी टीम दे रहा हूँ या कोई और पता नहीं कैसी, आपको पता तो होना चाहिए कि आपको मैंने अगर फिल सॉल्ट को सॉल्ट को Captain बनाया है, अगर टी ट्वेंटी ब्लास्ट में आपको पता तो होना चाहिए भाई वो ओपन करता है, वन डाउन आता है, सेकंड डाउन आता है, क्यों बना दिया मैंने Captain. सो आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, आपको प्लेयर की नॉलेज पता होनी चाहिए कि वो प्लेयर करता क्या है, वो बैटिंग कौन से डाउन पर आता है या बॉलिंग कौन से आ, करता है, कितने ओवर करता है, आपको ये पता होना चाहिए। आपको प्लेयर के रिकॉर्ड पता होने चाहिए। मतलब जैसे ब्रावो जो है या एंडरसन, देखो एंडरसन ने अभी 600 विकेट लिए हैं, अब उसने जो लास्ट मैच था उनका उसी में पूरे करे हैं, तो मैंने उस मैच में उसको पिक किया था क्योंकि मुझे पता था, देखो अब क्या था, 600 विकेट उसके होने थे। आ, वैसे ही उसकी बात चल रही थी कि एंडरसन की बात चल रही है कि वो रिटायर हो जाना चाहिए अब, लेकिन अब सपोज करो वैसे उसने कहा है कि मैं फिट हूँ, एंडरसन नेक्स्ट एशेज भी खेलना चाहते हैं, लेकिन अगर सपोज करो वो नहीं उस मैच में पूरा करते, अब इंग्लैंड का नेक्स्ट टेस्ट मैच नहीं पता कब होने वाला है क्योंकि कोरोना की वजह से आधी तो सीरीज कैंसिल हो चुकी है, फिर अब आईपीएल आ रहा है, बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। सो नेक्स्ट टेस्ट, नेक्स्ट जो इनका टेस्ट होगा वो पता ही नहीं है। सो अगर वो उस मैच में नहीं विकेट लेता छः सौ, तो हो सकता है उसके वो रह ही जाते, हो सकता है उसे आने वाले टाइम में इतना मौका ना मिलता या वो संन्यास ले लेता। सो आपको ही पता होना चाहिए। सो यानी कि उस मैच में उसने वो जान लगा देनी थी। अभी जैसे डीजे ब्रावो ने 500 विकेट पूरे करे, पहले स्टार्टिंग के दो मैच में विकेट नहीं मिले, उसे एक विकेट चाहिए था। सो यानी कि अब वो जान लगाने वाला है, आपको पता होना चाहिए कि ये बंदे का रिकॉर्ड आने वाला है और आपने ग्राउंड की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। जैसे मैंने आपको फिंच का बताया था साउथहैम्पटन में, वो अच्छा परफॉर्म करता है, मैंने वीडियो में बताया था, और उसने तीनों मैच में अच्छी बैटिंग करी है टी ट्वेंटी जो अभी इंग्लैंड के अगेंस्ट में। तो कुछ ग्राउंड ऐसे होते हैं जो प्लेयर को अच्छे लगते हैं और वहाँ पर वो परफॉर्म करते ही करते हैं। आपने पिच एनालिसिस आपको आनी चाहिए, मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि ये पिच कैसी है, ये फ्रेश विकेट है तो यहाँ पर बैटिंग से स्कोर होगा, मतलब ज़्यादा रन बनेंगे। अगर हमें यहाँ पर थोड़ा पुराना विकेट है और यहाँ पर टर्न होएगी सो हमें स्पिनर्स को पिक करना है। सो आपको पिच को रीड करना आना चाहिए। आप हमेशा पिच रिपोर्ट जो है आप देखा करो, जो इंटरनेशनल मैचेस होते हैं या अगर कोई अच्छी लीग है जैसे आपकी टी ट्वेंटी हो गई, मतलब आईपीएल हो गया, सीपीएल हो गया, इनकी तो क्रिक बस पर ईजिली आपको पिच रिपोर्ट भी मिल जाती है। और अगर कोई इंटरनेशनल मैचेस हैं जिसमें टॉस आपको लाइव दिखाया जाता है सो आप खुद पिच देखिए, पिच रिपोर्ट उसमें अच्छे कमेंटेटर्स या अच्छे प्लेयर्स जो है वो करते हैं, सो आप उन चीज़ों पर ध्यान रखिए। फिर बात आती है टॉस एनालिसिस पे। आपको टॉस का पता होना चाहिए कि किस टीम ने टॉस जीता है, आप उसी हिसाब से टीम बनाओगे। आप ऐसा नहीं कर सकते सपोज करो अगर हम जैसे आ, किस प्लेयर की बात कर लेते हैं, अगर हम बात करते हैं अभी जो रिसेंटली टी टी के आर और जो जमैका का मैच हुआ था, सो उस मैच में ब्रेथवेट लोगों ने, बहुत लोगों ने लिया था ब्रेथवेट, लेकिन ब्रेथवेट की बाद में बॉलिंग थी, ठीक है, मतलब टी के आर पहले, जमैका की पहले बैटिंग थी और टी के आर बॉलिंग कर रही थी। सो आप जब टॉस आपको हो गया, आपको पता है कि जो ब्रेथवेट है वो एंड के ओवर डालता है, वो स्टार्टिंग में नहीं डालता, वो डेथ में डालता है। सो सेकेंड इनिंग में हो सकता है इतना मैच लंबा खींचे ही ना कि ब्रेथवेट को चार ओवर करने का मौका मिले, और वो ही हुआ। सो लोगों ने जिन्होंने भी ब्रेथवेट को टीम में लिया था वो सब बेकार हो गया। सो आपको पता होना चाहिए कि जो आपने टॉस के बाद कैसी टीम बनानी है, कि अगर कोई डेथ बॉलर है और वो पहले उनकी टीम बैटिंग कर रही है और आपको लगता है कि एक स्ट्रॉन्ग और हल्की टीम का मैच है, सो उसमें आप ऐसा बॉलर आपको छोड़ना होगा, आप उसे पिक करके कैप्टन बना के कोई फ़ायदा नहीं है। सो आपको टॉस के बाद आपने पता होना चाहिए कि कैसा मैच जाने वाला है। सो ये चीज़ें हैं, ये कैसे आएंगी, ये धीरे धीरे अगर आप इन चीज़ों को ध्यान में रखोगे, आप मेहनत करोगे, आप एनालिसिस करना सीखोगे, आप मैच देखोगे, तब आएगी। आप अगर सोचो कि मैं सिर्फ और सिर्फ कॉपी पेस्ट कोई मुझे आपको ग्रैंड लीग विन करा दे, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ग्रैंड लीग में भाई मेहनत लगती है। अगर आप लगता हो, अगर आप लोगों को लगा हो कि मैंने जैसे परसों जो विन करी है लास्ट सेमीफाइनल में, अगर मैंने वो ग्रैंड लीग विन करी है सो भाई उसके लिए मैंने मेहनत करी है। ऐसा नहीं था कि अगर मैंने एक टीम लगाई, मैंने दस टीम लगाई थी और दस की दस में मार्क दयाल को कैप्टन बनाया था भाई मैंने। मेरी रैंक ट्वेल्व भी मेरी ही थी, फर्स्ट भी मेरी थी, मेरी हंड्रेड भी मेरी थी, टू हंड्रेड भी मेरी थी। सो मैंने मार्क दयाल को कैप्टन बनाया था दस टीमों में। अब इससे पहले भी ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैंने इसी मैच को पिक किया था, मैं मार्क दयाल को पिछले तीन मैच से कैप्टन बना रहा हूँ। सो वो दो मैच में इतना अच्छा उन्होंने नहीं किया, लेकिन एक में चला तो पिक कर गया। सो आपने मेहनत करनी होगी। आप ऐसा लोग सोचते हैं कि मतलब कोई चमत्कार हो जाएगा और आपको कोई एक टीम दे देगा और वो आपको दस बीस लाख रुपए जिता देगा। अगर इतना ही आसान होता सो अंबानी, ये जितने भी लोग हैं, बड़े बड़े लोग हैं, ये सारे अपना बिजनेस छोड़ के क्यों इतनी मेहनत करनी है, घर जाके सारा पैसा Dream11 में लगाओ और रोज़ की रोज़ पैसा दस दस बीस बीस गुना या चालीस सौ गुना डबल करते जाओ। लेकिन ऐसा नहीं होता। आप ये काफ़ी ज़्यादा लक पर डिपेंड है, लेकिन आपको सीखना पड़ेगा। डोंट रिलाई ऑन अदर्स, ये मैं बार बार कहूँगा, आप कॉपी पेस्ट करने से कुछ नहीं होने वाला है, आपने काम सीखना होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि स्मॉल लीग में आपने कैप्टन वाइस कैप्टन जो है कैसे सेलेक्ट करने हैं। अब देखो, पहले ही मैं आपको ये वाली बात बता चुका हूँ, हमने सिलेक्शन रेट पर नहीं जाना है, मैं बिल्कुल नहीं जाता। अगर सपोज करो किसी ने किसी को भी पचास परसेंट लोगों ने भी कैप्टन बनाया हुआ है, सो भाई मैं तो उसे वो मैच जैकपॉट मैच वैसे भी समझता हूँ ग्रैंड लीग के लिए, कि मुझे सिर्फ ऐसा प्लेयर सेलेक्ट करना है जो उस प्लेयर से अच्छा कर दे। तो पचास परसेंट लोग तो वैसे ही जनता बाहर हो गई है मेरे आगे, तो ऐसे मैच तो मैं बहुत अच्छे वैसे भी समझता हूँ। लेकिन स्मॉल लीग की बात कर लेते हैं।
हमने ऐसा प्लेयर को सेलेक्ट करना है जिसे सबसे ज़्यादा मैच में एक्सपोजर मिलने वाला है। एक्सपोजर मतलब कि जिसको बैटिंग भी पक्का आएगी, अगर ऑलराउंड देखो वैसे हमें फोकस ऐसा प्लेयर को करना चाहिए टी ट्वेंटी में जो आपको बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग तीनों से पॉइंट दे सके। बहुत सारे ऐसे फील्डर्स होते हैं जो लॉन्ग ऑन या लॉन्ग ऑफ या mid wicket, deep mid wicket पर होते हैं। ये ऐसी पोजीशंस हैं जहाँ पर कैच जो है सबसे ज़्यादा आते हैं। सो अगर कैच के भी एट पॉइंट्स होते हैं, सो अगर एक प्लेयर जो है वो दो कैच पकड़ता है, सोलह पॉइंट तो उसने वो दे दिए। सो ऐसा हमें प्लेयर्स ढूंढना है जो सबसे ज़्यादा जिसको एक्सपोजर मिलेगा, कि कोई प्लेयर जो है वो ओपन करता है, सपोज करो वो दो तीन ओवर भी डालता है और फील्डर भी अच्छा है। सो ऐसा प्लेयर हमारे लिए बेस्ट हो जाता है। सो आपने प्लेयर ऐसा सेलेक्ट करना है जो आपको सबसे ज़्यादा एक्सपोजर दे। आ, अगर मैं बात करूँ टी के आर से, तो जैसे टी के आर से हम बात कर सकते हैं नारायण ओपन करता है, चार ओवर भी डालेगा, सो काफ़ी अच्छी चॉइस हमारे पास Captain वाइस कैप्टनशिप की नारायण है, इसलिए ही लोग उसको सेलेक्ट करते हैं। अगर हम और टीम से बात करें, अगर हम जैसे हम बात कर सकते हैं नबी जैसे हो गया, नबी जो है अपने चार ओवर पूरे करता ही है, ये पक्की बात है, और बैटिंग भी आपको थर्ड डाउन दे देता है, सो एंड में हिटिंग मोस्टली मैचेस में उसकी बैटिंग आ ही जाती है। सो एक अनदर गुड पिक। सो आपने ऐसे प्लेयर जैसे अगर रसल जब बॉलिंग करता है, सो काफ़ी अच्छी पिक वो बन जाती है कि बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग से आपको पॉइंट देता है। मैक्सवेल हो गया। सो ये जो प्लेयर्स हैं आपको ये बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग से पॉइंट देते हैं। अगर आपको लगता है कि बैटिंग विकेट है कि भाई यहाँ पे बॉलर्स का काम ही नहीं है, कुछ सीरीज होती हैं जिसमें बॉलर्स की बहुत पिटाई होती है, सो हम टॉप ऑर्डर बैट्समैन को सेलेक्ट करेंगे। हम विराट कोहली अगर वनडे है, टी ट्वेंटी में हम रोहित शर्मा, सो ऐसे प्लेयर्स जिनको सबसे ज़्यादा एक्सपोजर मिलेगा और जो उस विकेट के हिसाब से सुटेबल है। अब जैसे सी पी एल में है, सी पी एल में अगर आप स्पिनर को बनाते हो, मतलब ऐसा कोई बॉलर जो स्पिनर है, इमरान ताहिर जैसे हम ले सकते हैं कि चार ओवर करता है और बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छा स्पिनर है और रन्स तो वैसे भी इतने नहीं हो रहे हैं, सो इमरान ताहिर काफ़ी अच्छा है। सो आपने ऐसा प्लेयर सेलेक्ट करना है जिसको सबसे ज़्यादा चांसेस उस मैच में मिलने वाले हैं कि अगर बॉलर सेलेक्ट कर रहे हो सो भाई इतना पक्का होना चाहिए कि वो चार ओवर पूरे करने ही वाला है। अगर बैट्समैन है, अगर आप सिर्फ बैट्समैन को, सो भाई टॉप थ्री मतलब ओपनर या वन डाउन, उससे नीचे बैट्समैन आप Captain ना बनाओ स्मॉल लीग में। और अगर कोई ऑलराउंडर है सो ऑलराउंडर ऐसा नहीं होना चाहिए जिसको एक दो ओवर मिले और बैटिंग सातवें आठवें नंबर पर आए, ऐसा नहीं। जैसे ब्रैथवेट हो गया, ब्रैथवेट ने बहुत मैचेस में पूरे ओवर नहीं करे हैं और बैटिंग काफ़ी नीचे करता है, सो ऐसा प्लेयर आप स्मॉल लीग में नहीं करोगे। ऐसा नहीं है ये नहीं चल सकते, ऐसा नहीं होता, लेकिन आपने ऐसे प्लेयर्स को अवॉइड करना है स्मॉल लीग में। आपने प्लेयर वही सेलेक्ट करना है जिसको मैक्सिमम जो है आपको चांसेस वो मिलने ही मिलने वाले हैं कि भाई मतलब चले ना चले ये प्लेयर खे मतलब पर इस प्लेयर को चांसेस मिलेंगे, विकेट मिले ना मिले भाई ये चार ओवर डालेगा, चल रन बनाए ना बनाए ओपन तो करेगा ही, सो उसके चांसेस हैं, मतलब आपने अपने चांसेस पर खेलना है। सो अब हम दूसरा पॉइंट है कि आपने इम्पैक्टफुल प्लेयर को सेलेक्ट करना है।
रसल हो गया, मतलब कि अगर जो हिटर्स होते हैं और आपको बॉलिंग करके भी दे रहे हैं, मतलब कि जैसे हिटर ऐसा कि जो अगर 20 बॉल भी खेल जाए तो 50 रन आपको बना कर दे देगा, रसल हो गया, ठीक है, मुनरो हो गया। तो ये जो प्लेयर्स हैं ये काफ़ी अच्छे रहते हैं। मतलब आपने इम्पैक्टफुल प्लेयर ढूंढने हैं कि जो इम्पैक्ट डालते हैं, ऐसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना। अगर पोलार्ड, अगर जैसे पोलार्ड है अगर, लेकिन वो तब जब वो बॉलिंग करते हैं, सो काफ़ी अच्छी चॉइस बन जाते हैं कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए, क्योंकि ऐसे प्लेयर्स जो हैं जो हार्ड हिटर होते हैं, ये हमेशा इनकी बैटिंग तो आ, आ ही जाती है मोस्टली, मतलब क्योंकि ऐसा होगा अगर विकेट जैसे भी गिर, जल्दी गिरता है तो इन्हीं को ही भेजा जाता है एंड के ओवर्स में, पाँच छः ओवर में, और इन लोगों के लिए वो बहुत होते हैं। सो आपने इम्पैक्टफुल प्लेयर पर सेलेक्ट करना है। जैसे रोस्टन चेज हो गया, चार ओवर करते भी हैं, सेकंड डाउन बैटिंग कर रहे हैं। सो ये जो कुछ प्लेयर्स हैं ये काफ़ी अच्छे रहते हैं जो इम्पैक्ट डालते हैं। आपने बड़े नाम्स पर नहीं जाना है। अगर हम ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आज के टाइम में जो पिछली सीरीज हुई उस हिसाब से बात करें, सो अगर ने काफ़ी अच्छा वो किया है, परफॉर्म किया है कि इम्पैक्ट डाला है, फील्डिंग में भी अच्छी पोजीशंस पर खड़े होते हैं जहाँ पर कैचेज आते हैं, आ, अपने कोटा के पूरे ओवर्स भी कर रहे हैं और बैटिंग सातवें नंबर पर कर रहे हैं, जो कि बैटिंग उनकी आ ही रही है। सो आप ऐसे प्लेयर्स को सेलेक्ट करें जिन्हें सबसे ज़्यादा मैक्सिमम एक्सपोजर मिलेगा और जो इम्पैक्टफुल मतलब इम्पैक्ट डालते हैं उस मैच में, उस मैच में इम्पैक्ट डाल सकते हैं कि according to pitch, according to toss, according to ground. So आपने ये नॉलेज पहले गैदर करी, फिर आपने डिसाइड किया कि कौन सा इस मैच में प्लेयर जो है वो इम्पैक्ट डाल सकता है। अब हम बात कर लेते हैं कि आपने captain vice captain grand league में कैसे सेलेक्ट करना है। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ भाई, मैंने जितनी भी ग्रैंड लीग विन करी है अभी तक, मैंने कभी भी मुझे बड़े प्लेयर ने ग्रैंड लीग विन नहीं कराई है और ना कभी आपको बड़ा प्लेयर आपको ग्रैंड लीग विन कराने वाला है। ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं होता कि वो नहीं करा सकते, लेकिन भाई मेरे हिसाब से मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है, आपको कभी भी विराट कोहली, अगर हम सीपीएल की बात करें, सुनील नारायण जो फेवरेट कैप्टन होते हैं उस मैच के, वार्नर, ये आपको कभी ग्रैंड लीग विन नहीं कराने वाले हैं। उसका रीज़न ये है कि अगर जैसे आज का सीपीएल फाइनल है, सीपीएल फाइनल में आपको जैसे मैंने एक ऑलरेडी एग्जांपल ये दे चुका हूँ, 20 लाख लोगों में 33% लोगों ने कैप्टन सुनील नारायण को बनाया हुआ है। मतलब कि अगर आपने सुनील नारायण को कैप्टन बना भी दिया सो आप 6 लाख लोगों में खेल रहे हो। अगर वो नहीं चला तो, तो फिर हार ही गए, मतलब आप ग्रैंड लीग। अगर वो चल भी गया, अगर वो बेस्ट प्लेयर उस दिन का बन भी गया, सो आपको 6 लाख लोगों में फिर से लड़ाई है, मतलब आप फिर वाइस कैप्टन, फिर एक एक प्लेयर पर बात आने वाली है आपकी। सो आपने ऐसा प्लेयर ढूंढना है। सो इसलिए मैं कहता हूँ कभी भी बड़े नाम पर ना जाओ। मैंने आपने जो जो प्लेयर्स हैं वो सेलेक्ट करने हैं जो परफॉर्म अच्छा कर रहे हैं। मतलब जैसे मैं बात करूं, मैंने अगर जो मेरी पिछली ग्रैंड लीग विन हुई है उसमें मैंने मार्क दयाल को किसी ने नहीं सेलेक्ट किया था, मतलब कि, और मैंने सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग नहीं जीती, मैंने उसे स्मॉल लीग में भी कैप्टन बनाया था। और मैंने ये देखो, मैंने काफ़ी इन्वेस्टमेंट करी थी उसके ऊपर, आपको मैं दिखा देता हूँ, रुक जाओ।
ये देखो, मैंने अड़तीस सौ चालीस वाला कॉन्टेस्ट मेरा ये खेला था, मैंने इसमें दस हज़ार में, जबकि मैं इतना इन्वेस्ट यूजुअली नहीं करता हूँ। लेकिन इस वाले मैच में मुझे पक्का था कि मार्क दयाल चलने वाले हैं। सो मैंने स्मॉल लीग में कोई भी ऐसा प्लेयर, कोई भी आपको फैंटेसी में, मैं कहता हूँ कोई भी हो, कोई आपको मार्क दयाल का ऑप्शन ग्रैंड लीग में भी नहीं देने वाला था। मैंने स्मॉल लीग में भी उसी कोई कैप्टन बनाया था। ये देखो 25 लोगों वाली जो ग्रैंड लीग होती है, मतलब ग्रैंड लीग तो क्या कहूँगा, स्मॉल लीग होती है 25 लोगों वाली, उसमें 1390 वाला जो था उसमें 10,000 आए थे। सो मैंने सब में उसको लगाया था, सो मुझे पता था वो चलने वाला है। अब क्या था कि उसको सिर्फ एक परसेंट लोगों ने कैप्टन बनाया था। आजकल मार्क दयाल एक दो ओवर भी करता है। फील्डिंग अगर आप उसकी देखोगे, पता नहीं आप मैच देखते हो या नहीं, उसने दो कैचेस जो हैं वो बहुत अमेजिंग पकड़े हैं इस टूर्नामेंट में। सो यानी कि फील्डर अच्छा है, आपको फील्डिंग से भी पॉइंट देगा। ओपन कर रहा है, पहले वो वन डाउन सेकंड डाउन आ रहा था, अब ओपन कर रहा है, सो यानी कि ओपनिंग भी करेगा। और ऐसा प्लेयर मतलब जो तीनों डिपार्टमेंट में आपको पॉइंट्स दे सकता है और उसको लोगों ने उस पर फोकस ही नहीं है। सो अभी सो यानी कि ऐसा प्लेयर आपके लिए ट्रम्प कार्ड हो जाता है। सो आपने अपने जो है बड़े नाम में नहीं जाना है। उससे पहले जो मैंने ग्रैंड लीग विन करी थी टी टेन में, उसमें मैंने लेग स्पिनर इमरान खान को उन उनको लिया ही शायद दस परसेंट लोगों ने था। वो अपना सेकंड मैच खेल रहे थे टूर्नामेंट में और वो तीन विकेट लेकर गए थे। कैप्टन तो उन्हें शायद मुश्किल से एक परसेंट लोगों ने भी नहीं किया था। और उससे पहले मैं जब एक बार मैं टेस्ट सीरीज़ में भी ग्रैंड लीग विन कर चुका हूँ, सो वहाँ पर मैंने आ, आ, क्या हाँ ट्रेविस हेड और बर्न्स को कैप्टन वाइस कैप्टन किया। सो मैंने कभी भी जितनी भी मैंने ग्रैंड लीग विन करी है, मैं कभी भी आ, आप ये देख लेना, मैंने कम से कम पंद्रह सोलह बार विन कर चुका हूँ, इसमें मिनी जीएल वगैरह सब मिलाकर है। सो इसमें जितनी भी मैंने ग्रैंड लीग विन करी है, कभी भी मुझे किसी बड़े प्लेयर ने ग्रैंड लीग विन नहीं कराई है, मुझे उन प्लेयर्स ने विन कराई है जो अच्छे हैं। पहली पॉइंट ध्यान से समझना, जो अच्छे हैं और जिनको चांसेस मिलते हैं। मतलब कि अब हमने प्लेयर्स ऐसे प्लेयर ढूँढने होंगे आपने, उसके लिए आप कैसे ढूंढोगे, आपने प्लेयर ऐसे देखो कि जो परफॉर्म अच्छा कर रहे हैं लेकिन लाइमलाइट में नहीं है। अगर हम आज के मैच की बात करें, सो जैसे फवाद है, आज फवाद को स्पिनर को मैं बता देता हूँ, फवाद को बहुत लोगों ने इग्नोर ही किया हुआ है, ठीक है। ग्लेन है, ग्लेन पिछले काफ़ी मैचेस से एक एक विकेट ले ही रहा है, दो भी लिए हैं, तीन भी लिए हैं, लेकिन उसका सिलेक्शन रेट लोगों ने लिया ही नहीं है और उसे मतलब कि कैप्टन तो भूल जाओ, उन्हें लोगों ने लिया ही नहीं है। फवाद हो गया, ठीक है, पिछले मैच में हुसैन चला तो आज पूरी 80 से 90 परसेंट लोगों ने हुसैन को ले लिया। सो आपने ऐसा नहीं, आपने वो प्लेयर ढूंढना है कि जो परफॉर्म अच्छा कर रहा है, उसने जिसने पूरा सीपीएल में अच्छा किया है। सो अगर हम देखें सो जैसे जाहिर खान अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, विलियम्स जो हैं वो ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं अगर वो पूरे ओवर डालते हैं तो, ठीक है। सो आपने ऐसा प्लेयर देखना है जिसको जो परफॉर्म अच्छा कर रहा है, जब जब उन्हें मौका मिला है उन्होंने अच्छा किया है। और जो प्लेयर्स अनलक्की रहे हैं, अनलक्की इन द सेंस कि कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं जैसे बैट्समैन अगर मैं बात करूँ कि बैटिंग बहुत अच्छी कर रहे हैं, अगर आप देख रहे हो कि जितने भी शॉट्स मारे, बहुत अच्छे शॉट्स मारे, बट रन आउट हो गए, या फिर कैच उनका इतना अच्छा पकड़ा गया, या अंपायर ने गलत आउट दे दिया, अनलक्की रहे, या बॉलिंग बहुत अच्छी गई कि मतलब अगर स्पिनर है या फास्ट बॉलर है कि बॉल खेल मतलब बैट्समैन खेल ही नहीं पा रहा था, लेकिन उनके ओवर आराम से निकाल दिया और किसी और को विकेट मारने के चक्कर में विकेट दे दिया, यानी कि वो अनलक्की रहे हैं उस मैच में। सो ऐसा प्लेयर बहुत अच्छा होता है कि जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है और लेकिन अनलकी रहा है कि मतलब तीन चार विकेट ले सकता था लेकिन एक ही मिला, कैच छोड़ दिया उसकी बॉल पर। ये हमें टी टेन में बहुत देखने को मिला था, टी ट्वेंटी में भी देखने को मिल जाता है कि कितनी बार होते हैं। ऐसे अगर हम बात करें मिचेल मार्श का, जो पिछला मैच इन्होंने मैन ऑफ द मैच रहे हैं, मलान ने दो कैच छोड़े स्लिप में राशिद की बॉल पे, सो यानी कि वो उस दिन लकी था और राशिद अनलकी रहे थे। सो ऐसा मतलब, लेकिन तब भी राशिद तीन विकेट लेकर गए। लेकिन आपने ऐसा प्लेयर सेलेक्ट करना है जो अनलकी रहे हैं लेकिन उन्हें चांसेस पूरे मिल रहे हैं। सो आपने ये कैसे आएगा, आपको मैच देख कर आएगा। सो आपने थोड़ा मैच देखना भी होगा और आपने बस मैच की जो सिचुएशन है वो एनालाइज करो और आपने मतलब कैसे मैच जा सकता है ये आपने थोड़ा एनालाइज करना है। बाकी जो है मैंने आपको बता ही दिया कि टॉप पिक्स जो है वो आपको ग्रैंड लीग विन नहीं कराती, आपको हमेशा एक अच्छा प्लेयर जिसको लोग सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं लेकिन वो अच्छा प्लेयर है। अगर दो मैच में रोहित शर्मा रन नहीं कर रहा है सो रोहित शर्मा को प्लेयर ड्रॉप करने लगेंगे। सो ये आपको ध्यान रखना होगा। सो यहाँ पर जनता जो है ये पिछला मैच वही है ना कि यहाँ पर लोग करते हैं, यहाँ पर लोग अच्छा नहीं देखते, लोग देखते हैं पिछला मैच कौन जीत कर आ रहा है या पिछले मैच में कौन रन करके आ रहा है। यहाँ अच्छा बुरा नहीं देखते और यही शायद एक चीज़ है जो आप लोगों को स्टैंड आउट आप कर सकते हो। मतलब आप अगर भीड़ से अलग होना चाहते हो सो आपको अलग सोचना होगा। सो उसके लिए क्या है कि आप कभी भी बड़े नाम पर ना जाओ, अपनी स्टडी करो, अपना एनालिसिस करो और फिर टीम बनाओ और मतलब मेहनत करते जाओ यार। ये कोई अगर आज के टाइम पे ये प्रोफेशन हो गया है, आप रोज दिन में पाँच पाँच मैच खेल रहे हो रोज, सो आप एक ये प्रोफेशनल हो गए हो आप। अभी ये मतलब ये आप एडिक्ट कह सकते हो अपने आप को, प्रोफेशनल कह सकते हो आप अपने आप को, जो वर्ड आप यूज़ करना चाहे, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ लक के भरोसे ना बैठो, अपनी स्टडी करो, मतलब कि आपने अपनी मेहनत करनी है, आप देखना रिजल्ट आपके बहुत अच्छे आएंगे ही आएंगे। सो उसके लिए सबसे बड़ी बात है यार, आपने Dream11 जो है वो गेम ऑफ स्किल है। सो आप अपनी स्किल को बढ़ाओ, सो और कॉन्फिडेंट रहो, मतलब कि आपको ये लगना चाहिए। मतलब मैं बहुत सारे लोग हैं वो जब मेरे से बात करते हैं सो ऐसा मतलब बात करते हुए कहते हैं भाई मैं जीत ही नहीं सकता, मैं जीत ही नहीं सकता। ऐसा नहीं है। आपने ये जो मानसिकता है आपको, अगर आप जीत नहीं सकते तो आपको छोड़ देना चाहिए। आपको अगर आप नहीं तो आप कॉन्फिडेंट हो और कहो भाई मैं तो जीतूंगा।
एक मैच नहीं, दो मैच नहीं, दस मैच नहीं, जीतोगे, ठीक है। मैं स्मॉल लीग की नहीं, मैं ग्रैंड लीग की बात कर रहा हूँ। मेहनत करते जाओ और आप कॉन्फिडेंट होकर टीम बनाओ। ये नहीं कि आपने कुछ भी बना दी, चल आज इसे भी ट्राई कर लेता हूँ उसे भी, नहीं, आपने स्टडी जिस प्लेयर पर करी है आप उस पर चांस लो और आपका रिजल्ट, मैं गारंटी देता हूँ आपका रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा आएगा और आप जल्दी ही आप लोग ग्रैंड लीग विन करोगे। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। सो पसंद आई सो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब टू आवर चैनल, क्योंकि अभी सी पी एल की भी वीडियो आने वाली है। आपको मेगा ग्रैंड लीग में एक ऐसी टिप बताने वाला हूँ जिससे मेगा ग्रैंड लीग, अगर वो टिप आपके लिए काम कर गई सो आप मेगा ग्रैंड लीग भी विन कर सकते हैं आज। सो सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट करके बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और हमारे साथ telegram channel पर जुड़ जाओ, बहुत फ़ायदा आपका होने वाला है। Thank you guys.